Hello dear students, welcome my YouTube channel skill classes में हम आपको पढ़ा रहे हैं class 7 NCERT pattern book और हम आपको पढ़ा रहे हैं exercise 3.1 question number 9। Question number 9 very most important question आ गया अभी, ध्यान से पढ़ लीजिए अच्छे से सभी बच्चों। Write 3 rational number between 5/6 and 3/5। और ये एक्सरसाइज 3.1 का लास्ट क्वेश्चन है जो हम आपको पढ़ा रहे हैं। अगर अभी तक आप बाकी क्वेश्चंस नहीं पढ़ पाए हो, साथ में यूनिट 1 यूनिट 2 भी कंप्लीट हो चुकी है। अगर अभी तक आप नहीं पढ़ पाए तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी जहां से आप सभी वीडियोज पढ़ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन पढ़ाते हैं अब आपको। Question number 9, write 3 rational number between 5/6 and 3/5। Very most important question है, बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, एग्जामिनेशन में आते ही हैं और मिनिमम 3 मार्क्स में क्वेश्चन आते हैं। बेटा मैं आपको बड़ी मेहनत से एक एक क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं। अगर आप ट्यूशन कोचिंग नहीं जा पा रहे हैं तो मेरे चैनल के माध्यम से ये सभी क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, चाहे जिस भी स्कूल के बच्चे हों, आप ये क्वेश्चन पढ़कर अच्छे से एग्जामिनेशन में मार्क गेन कर सकते हैं। तो जल्दी से जल्द मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको इस तरह की क्वेश्चंस के नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। कैसे सोल्यूशन करना है यहाँ पर ये देखिए, देखिए इसमें क्या हुआ कि हमें 2 फ्रैक्शनल नंबर दिए गए, 5/6 एंड 3/5। अब हमें इन दोनों के बीच के three rational, only 3 rational number आपको बताने हैं। कैसे सोल्यूशन करेंगे ये देखिए, यहां पर देखिए 5/6 दिया गया है, तो हम अगर किसी तरह से इनके डिनोमिनेटर नंबर इक्वल कर दें, डिनोमिनेटर नंबर इक्वल कर दें तो हम आराम से इसके Rational number बीच वाले बता सकते हैं। कैसे इक्वल करेंगे ये देखिए, जो आपको सेकंड फ्रैक्शन दिया जाए उसका जो डिनोमिनेटर नंबर हो 5, उससे आप इस न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है, कैसे, 5 मल्टीप्लाई 5 अपॉन 6 मल्टीप्लाई 5, ये आप मल्टीपल बिल्कुल कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं, 5 5 कट हो जाएगा तो 5 अपॉन 6 फिर उसी तरह आपका क्वेश्चन हो जाएगा। तो इस तरह आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हाँ न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखें। एंड और सेकेंड फ्रैक्शन जो भी दिया जाए उसमें फर्स्ट फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना है। कैसे करेंगे, 3 मल्टीपल 6 और मल्टीप्लाई 5 पॉइंट 6। ठीक, देखिए बहुत ध्यान सीख लिए। फर्स्ट फ्रैक्शन में सेकेंड फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर होगा उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो 5 अपॉन 6 मल्टीपल 5 अपॉन 5। ठीक है, एंड और जो सेकेंड फ्रैक्शन दिया जाए उसमें फर्स्ट फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे, 3 अपॉन 5 6 और मल्टीप्लाई 6। ठीक, आप कैसे देखिए इजीली बिल्कुल ट्रिक पढ़ा रहे हैं आपको, बहुत ध्यान से समझिए आप कैसे सोल्यूशन होंगे। तो देखिए ये फ्रैक्शन मल्टीप्लीकेशन हो गया, तो इसका मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर मल्टीप्लाई, तो 5 5 जो 25, ठीक, 6 5 जो 30।
एंड और यहाँ क्या होगा, सिक्स थ्री जा एटीन अपॉन फाइव सिक्स जा थर्टी। तो आंसर क्या मिला आपको, twenty five upon thirty and eighteen upon thirty. तो देखिए डिनोमिनेटर नंबर दोनों क्या हो गए भाई, ये देखिए दोनों नंबर क्या हो गए, डिनोमिनेटर नंबर इक्वल हो गए। और जब इक्वल हो गए तो हम आसानी से अब उसके थ्री Rational number बता सकते हैं। तो कैसे बताएंगे देखिए, <clears throat> अब यहाँ पे एटीन अपॉन थर्टी दिया गया है, तो स्टार्टिंग कहां से हुई भाई, एटीन और ट्वेंटी फाइव के बीच के बताने हैं। तो क्या आंसर आएगा, एटीन के बाद देखिए पढ़िए, nineteen upon thirty comma twenty upon thirty comma और twenty one upon thirty, that is answer. बस इस तरह आपको आंसर बता देने थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ आप सिर्फ फाइव नंबर पूछते हैं तो ट्वेंटी वन के बाद और लिख देते हैं twenty two upon thirty, twenty two upon thirty. मान लीजिए सिक्स बता देते तो फिर ट्वेंटी थ्री अपॉन थर्टी भी नोट कर देते हैं। यानी एटीन के बाद यानी नाइनटीन अपॉन थर्टी से लेकर आप ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टी तक जितने भी Rational number आपसे पूछते हैं आप बता सकते हैं। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। इस प्रकार कोई भी क्वेश्चन आपको आए तो इस तरह आप क्वेश्चन कर सकते हैं। क्या एक बार रिवीजन करवा दें? चलिए एक बार रिवीजन भी करवा देते हैं। हमें लग रहा है थोड़ा प्रॉब्लम अगर आपको हो भी रही है तो एक बार रिवीजन देख लीजिए। सबसे पहले आपको दो फ्रैक्शनल नंबर दिए जाएंगे, उन नंबर को आपको नोट कर लेने हैं। आपको क्या करना होगा, फर्स्ट, फर्स्ट फ्रैक्शन में सेकंड फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना है। तो five multiply five upon six multiply five and और सेकंड फ्रैक्शन में फर्स्ट फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, three multiple six upon five multiply six. Multiply कर लीजिए, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव और सिक्स फाइव थर्टी, तो ट्वेंटी फाइव और थर्टी आंसर एक ही आ गया। एंड सिक्स थ्री एटीन और फाइव सिक्स थर्टी, एक ही नोट नंबर नोट कर लेंगे। इसके बाद हमें थ्री Rational number कहे गए थे, तो देखिए एटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक नोट करना है। ये नहीं कि इधर उधर कोई दिक्कत नहीं, आप एटीन, क्योंकि अभी सोचिए ट्वेंटी फाइव के बाद तो ऐसा कुछ भी नहीं है, एटीन और ट्वेंटी फाइव और एटीन के बीच के लिखने हैं, तो भाई एटीन से स्टार्टिंग हो जाएगी तो नाइनटीन से स्टार्ट कर देंगे, तो nineteen upon thirty, twenty two upon thirty and twenty one upon thirty. अगर आपसे इसमें फोर नंबर कहते हैं तो ट्वेंटी टू अपॉन थर्टी भी नोट कर देते हैं, फाइव पूछते तो twenty two, twenty three upon thirty note कर देते हैं। तो इस तरह नंबर आप यहाँ पर बढ़ाकर नोट कर सकते हैं। तो इस तरह कोई भी क्वेश्चन आए तो आप इनको कर लीजिए। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, मेरा वीडियो भी पसंद आया होगा आपको, तो जरूर लाइक कर दीजिए, जिससे हमें मोटिवेट मिले कि हमारे बच्चों को सभी क्वेश्चन पढ़ाए हुए समझ में आ रहे हैं। तो इस तरह के सभी क्वेश्चन पढ़ते रहिए। ये लास्ट क्वेश्चन था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज 3.2 में। तब तक और तब तक इसलिए आप चैनल पर अगर सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए और अपने कुछ फ्रेंड रिलेशन बच्चों में वीडियो जरूर शेयर कर दीजिए, जिससे वो भी बच्चे पढ़ सकें। Thanks for watching this video.